सो फाइनली रियल्मी की तरफ से रियल्मी एक्सटू ये एक तरीके से लॉंच हो चुका है इन दे साइट अप्ति मोबाल मार्केट और आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगो कि आप अपने रियल्मी एक्सटू में स्प्रिट स्क्रीन का यूज करके दो एप्लिकेशन क एक साथ कैसे ओपन करके एक ही मोबाल में दो अप्लिकेशन कैसे यूज कर सकते हैं यह जो मैं आपको फीचर बताऊंगा इस कम्प्लिट ट्रिकी एंड इट विल्बी हेल्प यू तो सेविल लॉड अफ टाइम और डू तू सम खाइंड ऑफ मल्टि टास्किंग वर्क तो यहाँ पर मेरे हाथ में यह कोई Realme X2 का मोबाल नहीं है तो ऐसा मज़चे करें कि Realme X2 नहीं है यहाँ इसमें करने का रिजन यह है कि यह जो मैं आपको ट्रिक बताऊंगा यह सिर्फ आप अपने Realme X2 में ही नहीं बल्कि कोई भी Android स्मार्टफोन में आप यह फीचर को अप सिंप्ली आपको इस ट्री को apply करना होगा सबसे बहले आपको play store open करना है play store पर अपको एक application है जो कि install करना है split screen launcher जैसे धिसको open करें के देन आपको इस application का जो लोगो है वो दिखेगा इस तरीकेस है तैन इसके बाद आपको इंस्टल्ड करके open करना है एंड अंडर का जो इसमें को उसिए सब्सक्राइब कर देना है तो आपको दो Ampki Fifty, Top бег , Module यहां पर मैनुले डिसाइब कर सकती क्योंसे अपिलिकेशन को आपको अपको Top में रखना है उसके Phone एंट को यहां पीजिन की उसके bottom साइड में रखना है तो यहां पर कुछत कने पर नानीं है इसके बाद आपको save कर देना है उसके बाद add automatically इसके बाद कुछ नहीं करना है और यहाँ पर आपको यह दो इसके application रन हो जाएंगे यहां सब दोनों में से किसी को भी select कर सकते हैं तो let's select it जैसे में इस पर tap करूँगा screen automatically split हो जाएगा और दोनों application YouTube और Chrome दोनों एक ही mobile में open हो जाएगा yes, तो 1, 2 and 3 here you can see that now यह down side में है YouTube और top side में है यहाँ पर यह Realme X2 का जो footage है वो आपको यहाँ पर दीख रहा है जैसे मैं इसको rotate करूँगा then उसके बाद okay so यहाँ पर आगर आप rotate करते तो आपको काफी जादा option बेटने मिलता याने की you can see that तो काफी amazing है guys इसकी help से इस split screen application की help से आप अपने Realme X2 में easily multitasking कर सकते है even आप जो time है वो भी कही नहीं कहीं आपका safe वी होगा एक जगा पर आप video play कर सकते हैं YouTube पर और दूसरे side में यहाँ पर आप कोई भी browse करना है जिसको आप browse कर सकते हैं so isn't it cool तो यह आपके time भी save करेगा even आपको काफी अच्छा experience भी होगा यह जो मैंने आपको trick बता ही आप कोई भी Android smartphone में कर सकते हैं and अपने time को safe वी कर सकते हैं and enjoy कर सकते हैं so this is the way where you can easily hide and easily split the screen in Realme X2 so I hope you like this information if you like it so that would be very very appreciation for me thanks for watching